नमस्कार, विस्तार चैटबॉट में आपका स्वागत है। किसान बहनों, भाइयों और फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए बनाए गए इस चैटबॉट में आज हम यह सीखेंगे कि कैसे कृषि, बागवानी, पशुपालन तथा मछली पालन से जुड़े समस्याओं के समाधान और सुझाव, साथ ही साथ मौसम, बाजार भाव, केंद्र और राज्य सरकारों की योजनाओं से जुड़ी जानकारियाँ प्राप्त करें। चैटबॉट इंस्टॉल करने के बाद स्टार्ट बटन दबाकर अपने सवाल जवाब की शुरुआत करें। फिर सूची में दिए गए किसी भी विकल्प को चुनें, जैसे सब्जी, और फिर संबंधित सब्जी का, जैसे टमाटर का चुनाव कर जानकारी के लिए आगे बढ़ें। अब आप लिखकर या अपनी आवाज में रिकॉर्ड कर टमाटर से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जैसे टमाटर की पत्तियाँ मुड़ रही है, क्या करें? सवाल पूछते ही आपके मोबाइल के चैटबॉट में सटीक और प्रामाणिक वैज्ञानिक पद्धति से सत्यापित जानकारी मिलेगी। ये जानकारी लिखित, ऑडियो और वीडियो तीनों माध्यम में उपलब्ध होता है। आप अपनी सुविधा के अनुसार इस जानकारी का उपयोग कर सकते हैं। प्रश्न के उत्तर से सहमति या असहमति की अपनी प्रतिक्रिया इस अंगूठे के निशान को दबाकर दे सकते हैं। साथ ही उस प्रश्न के उत्तर के अंत में उस संबंधित फसल से जुड़े तीन अन्य विकल्प भी मिलेंगे, जिसे आप एक, दो या तीन के बटन पर क्लिक कर उस फसल से संबंधित अन्य जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे विकल्प एक का चुनाव कर इस संबंधित प्रश्न की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अपने सवाल और जवाब के दौरान आप कभी भी अपनी पसंदीदा भाषा का चुनाव कर सकते हैं, जैसे हिंदी, इंग्लिश, उड़िया इत्यादि। साथ ही मौसम से संबंधित जानकारी के लिए चैटबॉट पर अपने लोकेशन को साझा करें, जिससे आपके क्षेत्र में आने वाले तीन दिनों में मौसम पूर्वानुमान की सटीक जानकारी मिलेगी। ये जानकारी भी आपको लिखित और ऑडियो के रूप में मिलेगी। इस चैटबॉट में अन्य जानकारी के लिए दिए गए सूची में से दूसरे एक विकल्प का चुनाव करें, जैसे फसल का चुनाव करें, फिर फल की कैटेगरी और फिर संबंधित फसल का जैसे पपीता का चुनाव कर जानकारी के लिए आगे बढ़ें। अब पपीते से जुड़े अपने प्रश्न पूछें, जैसे पपीते की वैज्ञानिक खेती कैसे करें। कुछ ही समय में इससे जुड़ी सारी सटीक एवं सही जानकारी आपके सामने होगी। ठीक पहले की तरह ही ये जानकारी लिखित, ऑडियो और वीडियो में आपको मिलेगा। ये सभी जानकारी संबंधित राज्य सरकार के विभाग और आईसीआर से संबंधित संस्थान द्वारा सत्यापित होती है। इस जानकारी को आप अपने सहयोगी कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन से जुड़े भाई बहनों को साझा कर सकते हैं। आइए एक बार पशुपालन से जुड़े कुछ सवाल पूछते हैं। इसके लिए आपको वापस सूची में जाकर फसल का चुनाव करें, फिर लाइव स्टॉक का चुनाव करें और फिर डेयरी का चुनाव कर जानकारी के लिए आगे बढ़ें। जैसे।
बरसात के मौसम में पशुओं की देखभाल कैसे करें? इससे जुड़ी जानकारी और सलाह तुरंत ही आपको मिलेगा। ये रहा आपका जवाब। इस प्रकार आप अपने फ़सलों के बाज़ार भाव और नजदीकी केंद्रों की जानकारी, सरकार की योजनाओं की जानकारी, साथ ही साथ आने वाले दिनों में आप फ़सलों में लगने वाले कीड़ों का फ़ोटो खींचकर अपलोड कर उससे जुड़ी जानकारी पा सकते हैं। इस चैटबॉट को बेहतर बनाने के लिए आपका सुझाव बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आप अपना सुझाव यहाँ दे सकते हैं। तो आप भी इस चैटबॉट का प्रयोग करें और जानकार बन इसका लाभ उठाएँ। धन्यवाद।